हुए दारू पी करके मरे हैं, उतने शायद युवा उन दंगों में नहीं मरे जो गुजरात के गोधरा कांड में हुए थे। भारतीय जनता पार्टी से सवाल करने पर कि उससे एक बार उस पर सवाल नहीं कर पाता जो मुद्दे हैं, तो है गुंडा संस्कृति बना दी है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने, को अपना लिया। यहां सुप्रीम कोर्ट के उन जजों की भी गलती है जिन्होंने इस शब्द को शामिल किया होगा। 4 बांस 24 गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ताऊ पर सुल्तान है मत चूके चौहान। पार्टी के नेताओं को उनको गली कूचों से भगा रहा है। Twitter पर, Social media पर ये तस्वीरें जब आती हैं तो झूठ बोलता हुआ मीडिया साफ साफ नजर आता है। भारतीय जनता पार्टी की जो है हवा गुल है, amit shah के नीचे से फर्श खींच लिया गया है। जी हां, Akhilesh Yadav वो एक ताकत बन करके उभर आए हैं जो ताकत बन करके उभर आना चाहिए था। Akhilesh Yadav ने मतलब हर जगह बेइज्जती बीजेपी की खींच रखी है, या यूं कहें कि Akhilesh Yadav कोरोना काल में भी निकले, उसके बाद भी मतलब जनता का गुस्सा इतना खराब है कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को उनको गली कूचों से भगा रहा है। Twitter पर, Social media पर ये तस्वीरें जब आती हैं तो झूठ बोलता हुआ मीडिया साफ साफ नजर आता है। मैंने तो टीवी देखना बंद कर दिया है, केवल Twitter पर वो video देखता हूं जो जूते मारते हुए स्वागत करते हैं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का। जूते की माला पहनाई जाती है, कभी कुछ पहनाया जाता है, एक बेकार का जो है भोकाल खड़ा किया जाता है मीडिया चैनलों के द्वारा कि साहब बीजेपी की सरकार आ रही है। लेकिन यहां जो है कहानी कुछ और है, और कहानी कुछ इस तरह से है कि अब जो है विश्लेषण होने लगा है दैनिक भास्कर में। जी हां, दैनिक भास्कर में कुछ शब्दों का इस्तेमाल जो है उस पर जो है एक आर्टिकल आया जिसमें तमंचावादी पार्टी, चिलमजीवी, आजकल कौन कौन सी डिक्शनरी पढ़ करके आ रहे हैं उत्तर प्रदेश के नेता, इन पर बात होनी चाहिए। यूपी चुनाव की डिक्शनरी बड़ी अजीब है। केशव प्रसाद मौर्य जालीदार टोपी, नर्तकी सुरेंद्र सिंह एक्सीडेंटल योगी आदित्यनाथ, Akhilesh Yadav चिलमजीवी, लाल टोपी नरेंद्र modi और काली टोपी संजय सिंह। संजय सिंह यहां कहां से आ गए? संजय सिंह का कोई आधार तो है नहीं, लेकिन प्रिंट मीडिया ठहरा ना, पैसे मिले होंगे तो छाप दिया होगा। 4 बांस 24 गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ताऊ पर सुल्तान है मत चूके चौहान। कवि चंद्र बरदाई की इन शब्दों के सहारे पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को हरा दिया था। स्कूल में हम सब लोगों ने ये चीजें पढ़ी होंगी जो हमारी उम्र के लोग होंगे। आजकल की पीढ़ी का पता नहीं, वो केवल भांग का नशा पड़ती है, धर्म का नशा पड़ती है। यूपी विधानसभा चुनाव में यही हो रहा है। एक्सीडेंटल हिंदू, तमंचावादी पार्टी, टॉपिक पॉलिटिक्स जैसे शब्द Social media पर बवाल काटे हुए हैं। आइए चलिए डिस्कस करते हैं इन सवालों पर। एक्सीडेंटल हिंदू कब बोला गया, क्यों बोला गया? 3 जनवरी 2022 को कई दिनों बाद हल्की धूप निकली थी। भाजपा की जनविश्वास यात्रा अमेठी पहुंची थी। जगदीशपुर में हजारों लोगों की भीड़ के बीच सीएम योगी ने बोलना शुरू किया। जिनके खानदान और पूर्वज खुद को एक्सीडेंटल हिंदू कहते थे, वो खुद को हिंदू कैसे बोल सकते हैं? ले भैया, ये लल्लू राम करेगा हिंदू का फैसला जो हिंदुओं की रक्षा नहीं कर पाया। बात कर रहा हूं इस योगी बाबा की। अब चलिए, क्यों बोला गया? लोकसभा चुनाव में अमेठी ने राहुल के बजाय स्मृति ईरानी को चुना गया। इस बार प्रियंका ने पूरा जोर लगा दिया। ऐसे में योगी कतई नहीं चाहेंगे कांग्रेस की वापसी हो, इसलिए सोच समझकर इस शब्द का इस्तेमाल किया गया अपनी बुद्धि के द्वारा, बिना ये जाने कि जो मैंने विज्ञापन दिए गोदी मीडिया पर, उससे ज्यादा मेरे विज्ञापन मेरी बेइज्जती के Social media पर चल रहे हैं। मतलब यह था कि सुप्रीम कोर्ट ने 2005 में कहा था हिंदुत्व एक जीवन शैली है, हिंदू शब्द की कोई परिभाषा नहीं है। ऐसा शख्स भी हिंदू हो सकता है जो धर्म से तो हिंदू हो लेकिन मंदिर जाकर पूजा ना करता हो। यहाँ एक्सीडेंटल हिंदुत्व का मतलब है कोई व्यक्ति जन्म से हिंदू ना रहा हो लेकिन किसी विशेष कारण के लिए उसे हिंदुत्व को अपना लिया हो। यहाँ सुप्रीम कोर्ट के उन जजों की भी गलती है जिन्होंने इस शब्द को शामिल किया, हिंदुत्व शब्द को। हमारी परंपरा सनातन धर्म की परंपरा है, क्षमा करने की परंपरा है, बापू गांधी की परंपरा है, बापू आसाराम की परंपरा है, जो कभी हिंसा का उपदेश अपने समर्थकों को नहीं देते। लेकिन modi ने किस तरह से बापू आसाराम को यूज किया वो भी बताएंगे। इसमें नेहरू का एक कोट था, मैं शिक्षा से ईसाई, संस्कृति से मुस्लिम, दुर्भाग्य से हिंदू हूं। हो हल्ला मचा तो fact checker website Alt News ने इसकी जांच शुरू की। जांच करके ये बताया कि ये 100% झूठ फैलाया गया भारतीय जनता पार्टी की IT cell से। चिलम जी भी आया दूसरा शब्द। 2021 में यूपी विधानसभा की जब सुगबुगाहट शुरू हुई, सीएम योगी ने पूर्वांचल एक्सप्रेस वे का उद्घाटन किया। Akhilesh Yadav भड़क गए, बीजेपी के चिलम जी भी यूपी में खुशहाली नहीं ला सकते। akhilesh का भी अपनी जगह कहना सही था। akhilesh भी छा गए, सारा कुछ छा गया। फिर नर्तकी आया शब्द एक। 24 दिसंबर 2021 में भारतीय जनता पार्टी के सुरेंद्र सिंह ने कहा, पहले तो साधु और संत ही आशीर्वाद या शराब देते थे, लेकिन अब नर्तकी शराब देने लगी हैं। यही कलयुग का असली स्वरूप है। उन्होंने नाम तो नहीं लिया, पर वो जया बच्चन के बारे में बात कर रहे थे, एक बूढ़ी औरत के बारे में। एक बूढ़ी औरत जो शराब दे रही थी राज्यसभा में, उसके सारे वीडियो आपने देख लिए होंगे।
तो इन नेताओं को ये नहीं लगता कि किसके बारे में क्या बात बोल रहे हैं। हिंदू संस्कृति जो है गुंडा संस्कृति बना दी है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने, क्योंकि इस तरह से किसी महिला को रावण ने भी बेइज्जत नहीं किया था जिस तरह से बेइज्जत ये नेता अपने फायदे के लिए करने लगते हैं, जिस तरह से बेइज्जत प्रधानमंत्री modi सोनिया गांधी को करने लगते हैं। 20 दिसंबर 2021 में जया बच्चन के ऊपर नारकोटिक ड्रग साइकोट्रॉपिक पदार्थ विधेयक 2021 पर बोल रही थी और उन्होंने शराब देने की बात कही थी। नर्तकी का मतलब नोरा फतेही, कैटरा खान, डांसिंग के लिए मशहूर दीपिका के लिए भी किया जाता है। तो ये एक शाही परंपरा है भारतीय जनता पार्टी की जिसको वो निभा रहे हैं उनके नेता। टोपी पॉलिटिक्स में नरेंद्र modi ने 2021 में 7 दिसंबर प्रधानमंत्री ने कहा था लाल टोपी वालों को यूपी के लिए खतरे की घंटी बताया था। उन्होंने यूपी की पूर्व सरकार पर तंज कसते हुए यह बात कही थी कि उसी दिन आप संजय सिंह ने पीएम नरेंद्र modi की काली टोपी पहनने पर फोटो शेयर की थी। अब ये ब्ला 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 तमंचावादी और ये एक बात बताइए, इतने सारे मुद्दे आपने सुन लिए, क्या इसमें कोई विकास का मुद्दा प्रधानमंत्री modi या इस चुनाव में किसी पत्रकार ने बीजेपी नेता से किया? इतना क्यों डरता है मीडिया भारतीय जनता पार्टी से सवाल करने पर कि उससे एक बार उस पर सवाल नहीं कर पाता जो मुद्दे हैं उत्तर प्रदेश के। उत्तर प्रदेश 32 साल से 37 साल से कंगाल है, लेकिन कोई सवाल मीडिया नहीं करता उत्तर प्रदेश की बदहाली पर। नए नए युवा दारू पी पी करके वहां मर जाते हैं, मजदूरी कर करके मर जाते हैं। जो बाहर नौकरी करते हैं वो आते हैं, ठेले लगाते हैं, चाय बेचते हैं, पकौड़े बेचते हैं, डिप्रेशन में दारू पी पी करके मर जाते हैं। जितने युवा पिछले 7 साल में योगी आदित्यनाथ के होते हुए दारू पी करके मरे हैं, उतने शायद युवा उन दंगों में नहीं मरे जो गुजरात के गोधरा कांड में हुए थे। दुश्मन कौन है? शराब की पॉलिसी को शिवराज सिंह चौहान और योगी ने घर घर आजाद कर दिया है। क्या केवल मुसलमान दारू पीते हैं या केवल हिंदू दारू पीते हैं? सवाल बहुत से हो सकते हैं, इन लोगों को काउंटर करने के लिए प्रोफेशनल पत्रकारों का काम हो सकता है, लेकिन 100 बात की एक बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी अपना वजूद खो रही है हर तरह से। जय हिंद, नमस्कार दोस्तों।